Bihar board से जितने भी स्टूडेंट्स मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2022 में सम्मिलित होने जा रहे हैं तो आपके लिए आपके बोर्ड परीक्षा से पहले सेंटअप परीक्षा के आयोजन के लिए अनाउंसमेंट बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पहले ही कर चुका है। आज के डेट में Bihar board की तरफ से एक विस्तृत नोटिफिकेशन जारी करके मैट्रिक की सेंटअप परीक्षा जो 12 से 20 नवंबर के बीच संचालित होगी, इसका परीक्षा में क्या क्या होगा, प्रश्न पत्र कब से मिलेगा, कैसे आपको परीक्षा में भाग लेना है, इसके बारे में देखिए यहाँ पे आज के डेट में एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो देखिए लगभग हर पेपर में आज के नोटिफिकेशन आया है कि मैट्रिक की सेंटअप परीक्षा 12 से कल से भेजा जाएगा प्रश्न पत्र। आगे जानकारी दिया जा रहा है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा 2022 में होने वाली मैट्रिक परीक्षा से पहले सेंटअप परीक्षा की तिथि निर्धारित हो चुकी है। राज्य के सभी स्कूलों में सेंटअप परीक्षा 12 से 20 नवंबर तक ली जाएगी। बोर्ड ने सभी स्कूलों को कहा है कि वे अपनी सुविधा अनुसार स्कूल सैद्धांतिक और प्रायोगिक परीक्षा ले सकते हैं। इससे पहले सभी स्कूल को प्रश्न पत्र 7 नवंबर से 9 नवंबर के बीच भेजा जाएगा। सेंटअप परीक्षा होने के बाद सभी स्कूल को इसका रिजल्ट 24 और 25 नवंबर को संबंधित जिला शिक्षा कार्यालय में भेज देना है। जो छात्र सेंटअप परीक्षा में अनुपस्थित होंगे या सेंटअप परीक्षा में शामिल नहीं होंगे, उनका प्रवेश पत्र बोर्ड द्वारा जारी नहीं किया जाएगा। साथ कंपार्टमेंटल अंग्रेजी में फेल या पूर्ववर्ती छात्र को सेंटअप परीक्षा में शामिल नहीं किया जाएगा। अब इस नोटिफिकेशन के हम आपको सारांश बता दें तो इसमें जानकारी दिया जा रहा है कि मैट्रिक सेंटअप परीक्षा जो 12 नवंबर से शुरू होगा 20 नवंबर तक चलेगा। और प्रश्न ये हो सकता है कि 12 नवंबर से शुरू होगा तो किस रूटीन पे होगा, तो देखिए स्पष्ट रूप से लिखा गया था, मैंने नोटिफिकेशन का एक एक लाइन पढ़ के आपको सुना दिया कि इसके लिए कोई भी रूटीन नहीं आया है। हर स्कूल अलग अलग अपने हिसाब से रूटीन लेंगे। जिनको इच्छा होगा 12 से शुरू करने के लिए वो 12 से शुरू कर सकते हैं, जिनको इच्छा होगा 13 से शुरू करने के लिए 13 से शुरू करेंगे, जिनको इच्छा होगा 18 से शुरू करेंगे 18 से। ये पूरा स्कूल पे स्वतंत्र छोड़ दिया गया है। यहाँ पे एक बात आपको क्लियर समझना है, भले ही आपके स्कूल में 12 को साइंस का पेपर हो, किसी स्कूल में 13 को साइंस का पेपर हो, लेकिन पूरे बिहार में जितने भी स्कूल हैं सभी स्कूल के लिए एक ही प्रश्न पत्र और ओएमआर सीट भेजा गया है Bihar board के तरफ से। अर्थात कि प्रश्न पत्र में और प्रश्न के कोड में कोई बदलाव नहीं होगा। आपके स्कूल में 7 से 9 नवंबर के बीच जो है प्रश्न पत्र उपलब्ध हो जाएगा। और अच्छा सभी स्कूल अपने हिसाब से 20 नवंबर के बीच कंडक्ट करके इसका रिजल्ट तैयार करके 24 से 25 नवंबर तक भेजेंगे। अब बात करते हैं कि आपको प्रश्न पत्र कैसे मिलेगा। तो देखिए प्रश्न पत्र प्राप्त करने के बहुत सारे तरीके हैं। सबसे पहले तो आज से आपके स्कूल में प्रश्न पत्र उपलब्ध हो जाएगा। आपके स्कूल कॉलेज पे डिपेंड करता है कि आज से जाकर वो सोमवार से पहले तक प्रश्न पत्र प्राप्त कर लें। यहाँ पे एक बात और आपको क्लियर समझना है कि आपको पहले से इसका सभी प्रश्न पत्र मिल जाएगा, क्योंकि सोचिए 12 को एग्जाम होगा तो बिहार में बहुत सारे स्कूल है। अब किसी स्कूल में साइंस हुआ, किसी स्कूल में सोशल साइंस, किसी स्कूल में मैथ, किसी स्कूल में दो दो पेपर होगा एक दिन में। और मैट्रिक में मूलतः कितने पेपर होते हैं, छह, इंग्लिश को हटा दे तो पांच। तो ये बारह के शाम तक लगभग सभी विषय का question paper उपलब्ध हो जाएगा। तो इसके लिए आपको दो काम करना है। सबसे पहले तो आपको अपने स्कूल में जाकर अपना रूटीन पता करना है कि आपके स्कूल कॉलेज में किस दिन कौन सा पेपर है, और जो पेपर आपका पहले दिन पड़ रहा है उसको नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा ताकि उसके प्रश्न पत्र उपलब्ध हम कराने का प्रयास करेंगे। और उसके साथ साथ जिन जिन छात्रों का एग्जाम जिस जिस पेपर का होते जाएगा तो आप भी इसमें मदद कर सकते हैं। आपको क्या करना है कि अपना सेंटअप एग्जाम का जो प्रश्न पत्र होगा उसका फोटो खींचकर आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन किए होंगे या व्हाट्सएप ग्रुप, तो वहाँ पे आप सेंड कर सकते हैं, क्योंकि उसका तुरंत सॉल्यूशन इस चैनल पे अपलोड कर दिया जाएगा। ये अब सीखते हैं कि कैसे आप आंसर की उसको देखेंगे और प्रश्न पत्र को डाउनलोड करेंगे। यहाँ से आकर आपको चेक करना है, जैसे ही प्रश्न पत्र उपलब्ध होगा तो इस तरह आप देख सकते हैं यहाँ पे अपलोड कर दिया जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अपने मोबाइल का कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिए और गूगल सर्च बॉक्स में आके सिंपल सा A R career point dot com website पर आप विजिट करके देख सकते हैं, या सिंपल सा देखिए आपको यहाँ पे ऐसे भी आप सर्च कर सकते हैं Bseb, चूँकि आप Bihar board से हैं, ध्यान से देख लीजिए मैट्रिक, फिर आपको सेंटअप exam answer key, आपको सेंटअप एग्जाम का क्या चाहिए, आंसर की। तो यहाँ से ध्यान से देख लीजिए, आप ऐसे भी सर्च कर सकते हैं कि matric Bseb matric sent up exam answer key 2022 भी आप लगा सकते हैं। जैसे मैंने लिखा हुआ ऐसे लिख के आपको सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने सर्च रिजल्ट आएगा। आपको ध्यान से यहाँ पे समझ लेना है क्या लिखना है, Bseb matric sent up exam answer key. और सबसे ऊपर देखिए आप चैनल का लोगो पहचानते हैं, यहाँ पे लिखा गया है A R career point dot com और यहाँ पे लिखा गया matric sent up exam 2022 all subject का आंसर की A r carrier point. तो ऐसे जहां पे आपको दिखाई देगा, आप में एक पर आए, दो पर आए, तीन पर आए, जिस पे होगा ऐसे आपको ढूंढ लेना है, या इससे अच्छा आप A R career point dot com भी सर्च कर सकते हैं। लोगो आपको ध्यान में रखना है। पोस्ट पे सिंपल सा आपको क्लिक कर देना है। आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये सीधे सीधे वही पेज ओपन हो जाएगा और यहीं पे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे सभी विषय का आंसर की यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे सब्जी सब्जेक्ट का यहाँ पे दिया गया है। सिंपल सा इसके लिए आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए मुझे सोशल साइंस का पहले दिन एग्जाम है, तो सोशल साइंस के सामने जो यहाँ पे क्लिक here बना है, यहाँ पे ध्यान से देख लीजिएगा जो क्लिक here बना है, सिंपल सा आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सोशल साइंस के सामने बने क्लिक here पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह पेज ओपन होगा और यहाँ पे देखिए किस तरह ये सीख कर रखना है ताकि एग्जाम के दिन आपको कोई दिक्कत नहीं हो। यहाँ पे देखिए सभी क्वेश्चन आप जानते हैं सोशल साइंस में 80 ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाते हैं। यहाँ पे देखिए 80 तक दिया गया होगा, नीचे मैं दिखा दे रहा हूँ। और यहाँ पे अभी जो आंसर की है इसमें अपडेट किया जाएगा, जैसे 20 का ए है तो यहाँ पे लिखा मिलेगा ए, इसका बी है तो बी, सी है तो सी। तो यहाँ से आकर आप ऑब्जेक्टिव बना सकते हैं। और यहीं पे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो जैसे ही question paper अपलोड होगा तो यहाँ पे question paper भी यहाँ से डाउनलोड आप कर सकते हैं। यहाँ से टेलीग्राम आपको ज्वाइन कर लेना है और सब्जेक्टिव का आंसर की यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पे आपके लिए उपलब्ध करा दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो के हम आपको सारांश बता दें तो आज Bihar board ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके बता रहा है कि आपका सेंटअप एग्जाम बिल्कुल समय पे 12 से 20 नवंबर तक होगा और उसका प्रश्न पत्र सेट हो चुका है और आज से अपने आपके स्कूल में वो पहुंचना शुरू हो जाएगा। सेंटअप एग्जाम का आंसर की डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है तो A R career point dot com website पे आपको पहुंच जाना है। मैंने बताया कि आपको Bseb matric sent up exam answer key search करेंगे तो आप सीधे यहाँ पे पहुंच जाएंगे। और अगर आपका जिस दिन जो पेपर का एग्जाम होता है तो आपको सिंपल सा एक और काम करना है कि यहाँ से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन रहिएगा और उसके साथ साथ आपको सभी क्वेश्चन का फोटो खींचकर हमारे पास आप सेंड करेंगे तो वहां से हम उसका आंसर की अपलोड कर देंगे। और यहीं पे नीचे आप पढ़ के एक एक चीज समझ सकते हैं कि जो नया प्रश्न पत्र सेट किया उसमें ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव पूछा जाएगा और उसको कैसे आपको जवाब देना है। तो आज के लिए बस यही महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन था। जैसे ही कोई अगला अपडेट आएगा उसकी जानकारी हम आपको देंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।